Welcome दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। ये है behman safed, ये एक जड़ी बूटी है, विदेशी जड़ी बूटी है और दुर्लभ जड़ी बूटी है। behman safed जिसका वैज्ञानिक नाम है cetaurea behen, इसका वैज्ञानिक नाम है। अब आपने देखा होगा कि हम जड़ी बूटियों की जो वीडियोस बनाते हैं वो क्यों बनाते हैं। देखिए, इसके पीछे मकसद ये है दोस्तों कि एक तो ये पता चल रहा है कि आपको कि कौन सी जड़ी बूटी देखने में कैसी होती है, किस प्रकार की वो दिखती है, किस तरह से उसका इस्तेमाल किया जाता है, इससे आपको अंदाज़ा हो जाता है और किन किन रोगों में वो प्रयोग की जाती है। जैसे कि आज की जो हमारी वीडियो है उसमें हम बना रहे हैं behman safed के ऊपर, ये किन चीज़ों में इस्तेमाल किया, यानी कि किन रोगों में इसका इस्तेमाल किया जाता है, इसको खाने का तरीका कैसे होता है। तो इस तरह की हमारी वीडियोस होती हैं दोस्तों। और अगर आप हमारे चैनल को लाइक करते हैं, चैनल को सब्सक्राइब करते हैं, बेल आइकन को प्रेस करते हैं, तो आपको भी ऐसी जड़ी बूटियों के बारे में जानकारी प्रॉपर मिलती रहेगी। तो उसके लिए ज़रूरी ये है कि दो काम करें, एक तो वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें ताकि आपको पूरी जानकारी मिल जाए, और दूसरा हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। तो चलिए शुरू करते हैं आज के अपनी वीडियो जिसमें बात करेंगे हम behman safed को लेकर के। ये behman safed की जड़ यानी कि जड़ी बूटी की जड़ का इस्तेमाल किया जाता है, और behman safed इस नाम से एक, एक जड़ी बूटी और आती है, इसको behman सुर्ख कहते हैं। तो दोनों में फ़र्क क्या है? दोनों फ़र्क ये है कि ये सफ़ेद रंग की है और वो थोड़ी सी ब्राउन कलर की होती है, डार्क ब्राउन कलर की होती है behman सुर्ख जिसका नाम है। तो वो अलग जड़ी बूटी है, ये अलग जड़ी बूटी है, दोनों अलग अलग हैं। अब ये क्या फ़ायदा करती है, यानी कि किन किन रोगों में काम करती है। तो दोस्तों देखिए, सबसे पहले जिगर में ये आपको फ़ायदा करती है। अगर कोई जिगर का रोग है, आपको लीवर से जुड़ा हुआ कोई रोग है तो उसमें फ़ायदा करेगी। नंबर दो, अगर किडनी से जुड़ा हुआ कोई रोग है, गुर्दों में प्रॉब्लम है तो उसमें फ़ायदा करेगी। नंबर तीन, अगर दिल की कोई बीमारी है, हृदय का कोई रोग है तो उसमें फ़ायदा करेगा। नंबर चार, पुरुषों के अंदर वीर्य जो होता है उसके अंदर शुक्राणु की संख्या को बढ़ाने का काम करेगी। और नंबर पाँच, पुरुषों के अंदर जो यौन रोग समस्याएं होती हैं, जैसे कि लिंग का ढीलापन होना, टाइमिंग का कम होना, ऐसी दवाइयों में भी behman safed का इस्तेमाल किया जाता है। तो ये behman safed को इस्तेमाल किन किन रोगों में किया जाता है और किन किन दवाइयों में किया जाता है उसके बारे में मैंने आपको बताया। अब behman safed को कैसे उपयोग करें ये समझ लीजिए। जैसे कि मैंने बताया था आपको वीडियो के अंदर कि ये behman safed है और ये उसकी जड़ है। इसको क्या करना होता है कि सुखा करके बारीक इसको पीस करके छान करके इसको इस्तेमाल किया जाता है। लेकिन इसको ये नहीं कि आप खाली खाएं, मैं ये कहूँगा कि इसको आप अन्य जड़ी बूटियों के साथ प्रॉपर इसका कोर्स लें, जो जड़ी बूटियाँ हैं उसके अंदर इनको मिला करके तब एक तरीका होता है, तब आप इसका इस्तेमाल करें तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। जड़ी बूटी ये भी बहुत अच्छी है, बट इसको आप अगर और जड़ी बूटियों के साथ मिक्स करके बनाएं तो बहुत अच्छा तरीका रहेगा। अब मैं आपको बता दूं कि behman safed एक आयुर्वेदिक दवा है जिसका एक महत्वपूर्ण हिस्सा है। जी हाँ दोस्तों, ये पतंजलि का जो यौवन चूर्ण आता है उसका मेन हिस्सा है, उसमें behman safed का इस्तेमाल किया गया है। और यौवन चूर्ण का इस्तेमाल किया जाता है, किस लिए किया जाता है? जैसे कि नाम से जाहिर है, यौवन चूर्ण हमेशा जवान रहने वाली आपको ताकत देता है यौवन चूर्ण। और मर्दों से जुड़े हुए जो रोग होते हैं, शीघ्र पतन की समस्या होना, लिंग का ढीलापन होना, लिंग में तनाव की कमी आना, इन सभी समस्याओं में काम आता है यौवन चूर्ण, जिसमें इस्तेमाल किया गया है behman safed का। तो इतनी ख़ास जड़ी बूटी है दोस्तों, विदेशी जड़ी बूटी है, दुर्लभ जड़ी बूटी है और बहुत उपयोगी जड़ी बूटी है। तो दोस्तों इस तरह से था मेरा ये वीडियो जिसके अंदर मैंने बात करी आपसे behman safed जड़ी बूटी के बारे में। तो दोस्तों एक नई जड़ी बूटी और एक नए वीडियो के साथ फिर आपके सामने हाजिर होंगे, तब तक के लिए गुड बाय।